नमस्ते, क्या आप खोज रहे हैं एक बेस्ट photo printer जो कि high resolution and lab quality print they but affordable price में, और जिसका प्रिंटिंग कॉस्ट भी बहुत ही कम हो? तो फिर और ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोगों को आज सजेस्ट करूंगा एक बेस्ट photo printer जो कि मैं पिछले 6 महीने से मेरे Cyber Café में यूज़ कर रहा हूं और उसके बाद आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और उसके बाद ही अपना डिसीजन ले। जो इसका फास्ट एडवांटेजेस है कि ये 5760 DPI पे प्रिंट कर सकता है, जो बहुत ही ज़्यादा रेजुलेशन होता है एक photo प्रिंट के लिए। तो इसलिए इसका जो प्रिंट क्वालिटी है बहुत ही अच्छा है और ये एक ink tank printer होने की वजह से इसका प्रिंट क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है और प्रीमियम क्वालिटी है, जो कि इस प्राइस रेंज में मेरे को कुछ भी printer में ऐसा प्रिंट नहीं दिखा अभी तक। तो इसलिए मैं आज आप लोगों को ये printer सजेस्ट कर रहा हूँ। इसका सेकेंड एडवांटेज है वाईफाई कनेक्टिविटी। इस printer में इनबिल्ट वाईफाई कनेक्शन है, जिसकी मदद से आप मोबाइल से भी प्रिंट कर सकते हो और अगर आपका पीसी है, अगर उसमें सेम राउटर में ये printer कनेक्टेड है तो आप इसको भी वाईफाई की मदद से प्रिंट दे सकते हैं। इसका जो थर्ड पॉइंट है वो भी एक एडवांटेज है, हाई यील्ड इंक बॉटल, जो कि आता है 1800 पेजेस प्रिंट कर सकता है एक बार इंक टैंक फुल करने पर, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है एक photo printer के लिए। तो आता है इसका नेक्स्ट पॉइंट पे, इसका जो 4 नंबर पॉइंट है प्रिंट कॉस्ट। इसका जो एक पेज के लिए प्रिंट कॉस्ट है वो है 2.5 रुपया, जो कि एक 4-6 पेज प्रिंट करने पे आपको पड़ता है। तो एक बहुत ही कम है, क्योंकि अगर आप लैब में photo प्रिंट करने जाओगे तो आपके पास बहुत ही ज़्यादा रुपया ले जाएगा। एक 4-6 photo के लिए आपके पास 15 या 20 रुपये ले लिया जाएगा। तो इस printer में सिर्फ 2.5 रुपया प्रिंटिंग कॉस्ट पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है CD print. इसका जो मेन खासियत है इस printer का, CD में प्रिंट करना। अगर आप CD में कहीं पे प्रिंट करना चाहते हैं तो ये प्रिंटिंग सरफेस पे CD के वहाँ पे प्रिंट कर सकता है। कि बहुत सारे लोग इस ऑप्शन को यूज़ नहीं करते, लेकिन इस मेथड की वजह से एक दूसरा जो पॉइंट है PVC print. ये जो सिस्टम है ये सिस्टम ऑफिशियल तो नहीं है, लेकिन कुछ ट्रिक को यूज़ करके हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इस ट्रिक का जो वीडियो है वो मेरे चैनल पे पहले से ही है, और उसके लिए मैं एक डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि कैसे हम इस printer की मदद से PVC card को भी प्रिंट कर सकते हैं। इसका नेक्स्ट पॉइंट है प्रिंट स्पीड। ये एक 4-6 photo को 12 सेकेंड में प्रिंट करके दे सकता है, इस ऐसा कंपनी का दावा है। अगर मेरा हिसाब से बोलूँ तो अगर आपका पूरा पेज में इंक है तो इसको एक पेज प्रिंट करने के लिए 4-6 photo को शायद 30 सेकेंड या 45 सेकेंड लग सकता है। तो ये थोड़ा कम करके बोला है शायद कंपनी ने। इसका एक एक्स्ट्रा फीचर है जो कि आप देख सकते हैं अपना प्रिंटिंग प्रोसेस। इधर देखिए, इसको आप ओपन कर सकते हैं और इधर अंदर क्या क्या प्रिंटिंग प्रोसेस है वो आप लोग देख सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा चीज़ लगा है मेरे को। और अगर पेज भी फंस जाता है तो कहीं पे फंस गया है वो भी देख सकते हैं हम इसके मदद से।
अभी आप लोगों को दिख रहा है कुछ डेमो प्रिंट जो कि मैं इसी printer से प्रिंट किया हूँ। आप लोग देख के जज कर सकते हैं इस printer का प्रिंटिंग। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा है इस प्राइस रेंज में इसका प्रिंटिंग। तो आपको कैसा लगा हमको कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर इसका डिसएडवांटेज की बात करूं तो ऐसा कोई भी पॉइंट मुझे नज़र नहीं आया अभी तक जो इसका डिसएडवांटेज हो। सब printer में से यही printer है जिसका अभी तक मुझे नेगेटिव पॉइंट कुछ भी दिखा नहीं है। अगर आप इस printer को ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप वहां से इसको चेकआउट कर सकते हैं। और इसका अगर डिटेल्ड स्पेसिफिकेशन आप लोग चाहे तो मैं एक डिस्क्रिप्शन पे PDF दे दूंगा, तो वहां से आप इस PDF को देख के इसका जो स्पेसिफिकेशन, जो मेजर स्पेसिफिकेशन है तो आप लोग वहां पे देख सकते हो। ओवरऑल कंक्लूजन पे अगर आते हो तो मेरे ओपिनियन एंड मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ये इस प्राइस रेंज में बहुत ही अच्छा printer है। सबका ओपिनियन एक नहीं होता। आप अगर ये printer खरीद रहे हैं तो इसका ज़्यादा रिसर्च कीजिए अपने हिसाब से। जो मैंने इसको रिसर्च किया आप लोगों के साथ शेयर किया, आप भी इसके ऊपर रिसर्च कीजिए और उसके बाद ही खरीदिए। अगर इस रेंज में कोई दूसरा printer है जो कि बहुत ही बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है तो उसे ही आप चूज़ कीजिए। तो मेरे हिसाब से तो ये printer इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट है। तो ये वीडियो आपको शायद हेल्पफुल रहा होगा। अगर इस वीडियो से आपको कोई भी हेल्प हुआ है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमें ऐसे ही मोटिवेट करते रहिए आगे वीडियो बनाने के लिए। धन्यवाद।